नमस्कार साथियों, मैं अरविंद शर्मा MGCI के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं BHU की जो एग्ज़ाम है उसका जो फॉर्म सबमिशन की डेट आ चुकी है, किस तरह से हमें फॉर्म भरना है उसकी संपूर्ण जानकारी लेकर आया हूं। वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहें। जैसा कि इसके फॉर्म सबमिशन के लिए 14 अगस्त से 6 सितंबर तक इसके फॉर्म भरे जाने हैं। तो किस तरह से हम इसके फॉर्म भरेंगे, क्या-क्या जानकारी हमें देना है, उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हमारे को गूगल पर bhu.nta.nic.in ये हमें सर्च करना है। जैसे ही आप ये यहाँ पर डालेंगे, आपके सामने Banaras Hindu university BHU NTA open हो जाएगा। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करने के साथ आपके सामने ये पेज ओपन होगा जिसमें हमें जाना है registration for BHU UET 2021। आप जैसे ही इसको क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज में हमारे को इधर नहीं जाना है, जो लोग ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं उनके लिए ये पेज है, लेकिन हमारे लिए क्या है, BHU UET 2021 new registration. हम इसमें जाएंगे। जैसे ही आप न्यू रजिस्ट्रेशन में जाएंगे आपके सामने ये पेज ओपन होगा जिसमें फीस की डिटेल दी हुई है। फीस की डिटेल में जनरल कैटेगरी है, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, उसके लिए 600 है, एससी एसटी वो जो डिसेबल्ड पर्सन होते हैं उनके लिए 300 है। ये जानकारी हमें पहले से ही है। हम लोग इसके सारे इंस्ट्रक्शन पढ़ते जाएंगे। इंस्ट्रक्शन पढ़ने के साथ साथ हमें आगे बढ़ते जाना है। आगे बढ़ने के बाद लास्ट में हमारे को पेज में नीचे यहाँ पर ये दिखेगा, हमें यहाँ पर डिक्लेरेशन देना है। यहाँ पर आप राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद क्लिक here to proceed, आप प्रोसीड को क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड को क्लिक करेंगे आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आवेदक का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि, डेट ऑफ बर्थ देना है, लिंग, इसके बाद आइडेंटिटी, पहचान का हमारे को चुनाव करना है कि हम बहुत सारे जो हमारे पास कार्ड होते हैं उनमें से हम किसी एक कार्ड का चुनाव करेंगे। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, PAN card, passport, voter ID, school का आईडी है, ration card, bank passbook, driving licence या any other valid government identity with photograph, जैसे आधार कार्ड दे सकते हैं आप, और यहां पर आप उसका नंबर डाल देंगे। इसके बाद हमारे को यहां पर प्रेजेंट में आपका एड्रेस क्या है उसकी जानकारी देना है, एड्रेस देना है, लोकेलिटी कहाँ की आपको ये देना है, और इसमें एक जानकारी हमें ये देना है कि BHU से आपका जो निवास है उसकी दूरी कितनी है, कितने किलोमीटर है, ये आप दे सकते हैं। देश का, राज्य का और जिले का नाम, ये जानकारी आप भरेंगे।
इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो आगे कुछ जानकारी हमसे और मांगी जाएगी। जैसे यहाँ पर हमसे ईमेल एड्रेस मांगेगा, वो हमारे को सही से भरना है, और मोबाइल नंबर, ये दोनों चीजें हमारे को बिल्कुल बहुत अच्छे से देख के भरना है, क्योंकि सारी जानकारी आगे भविष्य में इसी पर आएगी। एडमिट कार्ड है, रिजल्ट है आपका, और कब काउंसलिंग होगी, सारी डिटेल। इसके बाद हमारे को प्रेजेंट एड्रेस डालना है। अगर वही एड्रेस है तो आप यहां पर क्लिक कर देंगे ओनली, तो ये सारी हमारे को जानकारी भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे ही आप एड्रेस की जानकारी पूरी कर देंगे तब आपके सामने चूज पासवर्ड ये आएगा। यहां पर हमारे को एक पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड इसलिए बनाना है ताकि हम भविष्य में आगे जानकारी और भर सके, देख सके। पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। इसके बाद जो सुरक्षा प्रश्न पूछा जा रहा है वो कोई सा भी प्रश्न यहां पर देख लेंगे, उसका आंसर हमारे हिसाब से भर देंगे और लास्ट में हम लोग ये जो सिक्योरिटी पिन है इसको यहां पर डाल देंगे। जैसे ही आप इतनी सारी जानकारी भरेंगे, सबमिट का ऑप्शन आपके पास रहेगा, आप आगे बढ़ जाएंगे। आगे बढ़ने के बाद एक बार फिर आपको ये चेक करने के लिए मौका देगा। अगर हमने कोई जानकारी गलत भर दी है तो हम एडिट पर जाएंगे और हमें लगता है कि हमने सारी जानकारी सही भरी है तो हमें यहां पर जो सारे ऑप्शन दिए हैं सबको टिक करना है, डिक्लेरेशन को टिक करना है। इस तरह से जब सारे ऑप्शन टिक हो जाएंगे तब हम लोग क्या करेंगे, फाइनल सबमिट। जैसे ही आप फाइनल सबमिट करेंगे एक बार फिर पूछेगा कि क्या आपकी सारी जानकारी सही है, आगे बढ़ा जाए, बिल्कुल सही है, यस कर देंगे। यस करने के साथ आप आगे बढ़ेंगे। अभी हमने आधा एप्लीकेशन फॉर्म भरा है, अभी हमारे को और जानकारी भरना है, तो कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म इसको टिक करेंगे। अब इसको टिक जैसे ही करेंगे आप तो यहां पर ये फॉर्म ओपन हुआ है। तो इसमें मैंने कुछ जानकारियों को छुपा दी है जो हम पहले भर चुके थे, उनको फिर से नहीं भरना है। किसी का नाम था स्टूडेंट का, इसलिए मैंने हटा दिया है। बची हुई जानकारी हमारे को यहां पर देना है और आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के साथ अब यहां आपसे कुछ विशेष चीजें पूछेगा, जैसे जिनके पास ईडब्ल्यूएस है, जनरल कैटेगरी में आते हैं, ईडब्ल्यूएस है, वो यहां पर अपनी जानकारी देंगे। क्या आपके पास ईडब्ल्यूएस है, तो हमें उसकी जानकारी देना है। फिर जो विकलांग है 40% से अधिक और सर्टिफिकेट है, उनको यहां पर अपनी जानकारी देना है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, जो पात्र हो वही इस ऑप्शन को चुनाव करेंगे। इसके बाद कोई किसी के पास कोई खेल कोटे का सर्टिफिकेट हो वो देना है, पारिवारिक आय देना है, धर्म कौन सा है, ब्लड ग्रुप कौन सा है, और अगर कोई एम्प्लॉय है तो उसको वहां की जानकारी देना, ये हमारे काम का ऑप्शन नहीं है।
अब इसके बाद ये सारी जानकारी भरने के बाद आपके सामने बहुत ही महत्वपूर्ण विंडो खुलेगी और वो है हमारा सब्जेक्ट, क्योंकि पेपर क्या आएगा एग्जाम में वो यहीं से आपका डिसाइड होगा। तो अगर हम एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं तो 135 ये हमारा ऑप्शन रहेगा, ये बीएससी एग्रीकल्चर के लिए है, ये वाला ऑप्शन हमारे को चुनना है। इसके अलावा अगर आप कोई और सब्जेक्ट चुनने वाले हैं तो वो आप चुन सकते हैं, लेकिन हमारे लिए यही ऑप्शन काम का है, बीएससी एग्रीकल्चर, कोड है 135। इसके बाद एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज और आई, वो है परीक्षा का शहर। ये एग्जाम हम कौन से स्टेट से देने वाले हैं, तो यहां पर हमारे को स्टेट का चुनाव करना है और उसके बाद शहर कौन सा है। तो जैसे हमने मध्य प्रदेश का चुनाव किया, इसके बाद हमने यहाँ Indore चुन लिया। इसी तरह से हमें चार बार स्टेट चुनना है और उस स्टेट में आने वाले शहर का चुनाव हमारे को करना है। इसके बाद ये जो सिक्योरिटी पिन आएगी इसे यहाँ डालेंगे और फिर आप इसको कर देंगे सबमिट। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपके सामने एक बार फिर से एडिट का ऑप्शन भी आएगा कि कोई गलत जानकारी भर दी क्या, सेंटर गलत भर दिया क्या, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लें, एक बार इसको पूरा चेक कर लें और सब कुछ सही लग रहा है तो टिक करके आप फाइनल सबमिट पर आ जाएंगे। जैसे ही आप फाइनल सबमिट करेंगे आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी इस तरह से। तो यहां पर हम लोग देख रहे हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म हमारा कंप्लीट हो गया है, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट लिखा हुआ आ रहा है। हाँ, अब आया क्या, अपलोड डॉक्यूमेंट, ये इनकम्प्लीट लिखा है, तो हम किस पे जाएंगे, अपलोड डॉक्यूमेंट। अपलोड डॉक्यूमेंट पे जैसे ही आप जाएंगे आपको यहां पर दो चीजें अपलोड करना है। सबसे पहला चीज हमारी जो फोटो है वो अपलोड करना है और दूसरा सिग्नेचर। ये दो चीजें हमारे को यहां पर अपलोड करना है। यहां पर आप अपलोड कर देंगे, चूज फाइल में से अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे पूरा भरा हुआ फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहां पर आपकी फोटोग्राफ दिखाई देगी, यहां पर आपका सिग्नेचर दिखाई देगा। ये आपको ध्यान से देखना है कि फोटो और सिग्नेचर अपलोड हुए हैं या नहीं। अगर अपलोड नहीं हुए हैं तो एडिट पे जाके आप फिर से कर सकते हैं, और अगर सारी जानकारी बिल्कुल सही है तो आप क्या करेंगे, I agree. जैसे ही आप I agree करेंगे यहां पर आपकी चेकलिस्ट आएगी कि आपने फोटो अपलोड किया है, सिग्नेचर अपलोड किया है। आप यहां डिक्लेरेशन देंगे और जैसे ही आप यहां पर डिक्लेरेशन देंगे क्या आ जाएगा, मेक पेमेंट। मेक पेमेंट की जानकारी यहां पर नहीं दी गई है क्योंकि पेमेंट के ऑप्शन पे जाकर आप देखोगे अलग-अलग तरह के ऑप्शन आपके सामने खुल जाएंगे। वो सारे ऑप्शन में से आप अपने हिसाब से चुनाव करके पेमेंट कर देंगे, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जानकारी आपके बहुत काम की रहेगी। अभी एग्जाम की डेट ओपन नहीं हुई है, बाद में वो हमारे को एग्जाम डेट बताएंगे, तब तक हमें बहुत अच्छी तैयारी करना है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।